हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? तो एक बहुत दुखद न्यूज़ मैं पढ़ रही थी। एक सेवनटीन इयर्स की लड़की JEE का एग्ज़ाम क्लियर नहीं होता और वो फ्लोर से, अपनी बिल्डिंग के फ्लोर से कूदकर अपनी जान दे देती है। तो ये बहुत ही दुखद खबर है और मैं आप सब बच्चों को एक चीज़ बताना चाहूँगी कि बेटा दुनिया भर के जितने भी एग्ज़ाम्स आप देख लो ना, और जो भी हमारा एजुकेशन सिस्टम है, कोई भी एग्ज़ाम में इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि वो आपका फुल पोटेंशियल जो जिस लायक हो आप लाइफ में क्या कुछ कर सकते हो उसको जज कर पाए। ऐसा कोई पैरामीटर बना ही नहीं है। अगर कोई कहता है कि हमारे एग्ज़ाम से आपका ट्रू पोटेंशियल पता चल जाएगा तो वैसा कुछ नहीं है। आपको नहीं पता आपके अंदर क्या हिडन टैलेंट्स हैं, क्योंकि कई लोग अगर आप देखोगे ना, पूरा लाइफ का सर्कल देखोगे तो कई लोग हैं जो कि पचास साल की उम्र में जिनको सक्सेस मिलती है और कई लोग हैं जिनको अठारह साल की उम्र में सक्सेस मिल जाती है। ठीक है, कोई सीईओ का कंपनी, किसी कंपनी का सीईओ बन जाएगा कोई सत्तर साल की उम्र में, कोई बंदा चालीस साल की उम्र में। ठीक है, तो ये जो लाइफ का प्रोसेस है तो इसमें ना कोई भी, अगर आप देखिए कोई स्टार्टअप ही कितना ज़्यादा you know fruitful हो जाता है, एकदम से सक्सेस पा जाता है। और अगर हज़ार स्टार्टअप्स कोई करता है उसमें से हज़ार अगर फ्रूटफुल हो रहे हैं, लेकिन आप दस साल बाद उनकी जर्नी देखेंगे तो उसमें से कई बार सिर्फ दो सौ स्टार्टअप्स you know survive कर पाते हैं। ठीक है, और यही हमारी जो जनरल लाइफ है इसमें भी ऐसा ही चलता है। तो कोई किसी का पोटेंशियल ज़रूरी थोड़े ना कि सिर्फ पढ़ाई ही एक you know मापदंड है कि जिस पे हम बहुत ही अच्छी चीज़ें कर सकते हैं। अगर आप ध्यान देंगे, बहुत ही माइन्यूट अगर आप स्टडी करेंगे तो जो दुनिया के रिचेस्ट पीपल है ना, तो वो ऐसा नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि वो पढ़ाई करके ही बने हैं। कुछ सेरेंडिपिटीज़ भी हुई हुई हैं कि कुछ चीज़ें एकदम से होता था ना, वो यूरेका यूरेका जो हम फिज़िक्स में पढ़ते हैं, आर्किमिडीज़ का प्रिंसिपल पढ़ते हैं, तो जब उसको कितना उसने ट्राई किया था और उसको नहीं मिली थी सक्सेस, और एक बार बाथ टब में नहा रहा था और वहाँ पे पानी डिसप्लेसमेंट हो गया और ही स्टार्टेड क्राइंग यूरेका यूरेका, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसा कि सक्सेस ज़रूरी नहीं है कि सबको अर्ली स्टेज में मिल जाए। आप सेवनटीन इयर्स के थे बेटा, मतलब सेवनटीन इयर्स का बच्चा नहीं हो पाया, देखो उस पर मेंटल प्रेशर कितना रहा होगा और कितना अच्छा होगा पढ़ने में, और कितना उसने स्ट्रेस लिया होगा कि हाँ भाई नहीं अब मुझे अपनी लाइफ एंड करनी है। और होता भी है, हम सब की लाइफ में ये मोमेंट्स आते हैं कि जब हमें लगता है कि हम ज़िंदगी से हार गए हैं, हताश हो गए हैं कि अब तो भैया ज़िंदगी एंड करके ही हमें सब कुछ मतलब ख़त्म कर देना चाहिए, क्योंकि वो ना पीड़ा बड़ी असहनीय हो जाती है जिस दर्द से, जिस टॉर्चर से, जिस मेंटल ट्रॉमा से हम गुजर रहे होते हैं। बट बेटा आप हार्ड वर्किंग स्टूडेंट्स हो, आपको एक चीज़ का पता होना चाहिए, देखो कर्म करना हमारा काम है, फल देना ऊपर वाले के हाथ में है। प्लस आपने जिस भी फील्ड में आप कर रहे हो, जिस भी फील्ड में आप, चाहे वो एजुकेशन फील्ड है, चाहे कोई अदर फील्ड है जिसमें आप स्ट्रगल कर रहे हो, चाहे स्पोर्ट्स फील्ड है, चाहे कोई म्यूज़िक में स्ट्रगल कर रहा है या फिल्म इंडस्ट्री में स्ट्रगल कर रहे हैं, तो स्ट्रगल हर कहीं है, कोई ऐसी फील्ड ही नहीं है जहाँ स्ट्रगल नहीं है। इवन कोई बिजनेस खोलता है वहाँ पे भी अपना ही स्ट्रगल है, राइट। तो बेटा बट ये जो स्ट्रेस मैनेजमेंट है ये हमें स्कूलों में नहीं सिखाई जाती है and it's high time that we should talk about it, ठीक है। मैं आपको यही बताना चाहती हूँ इस वीडियो के थ्रू भी कि कुछ नहीं हुआ है भाई, जो यहाँ पे जानवर भी पैदा होता है ना वो भी सर्वाइव कर लेते हैं, ठीक है। तो वही चार्ल्स डार्विन वाली थ्योरी है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। आपको यहाँ से भी बड़ा स्ट्रॉन्ग होना है, मेंटली स्ट्रॉन्ग होना बड़ा ज़रूरी है। फेलियर्स को एक्सेप्ट करना सीखिए, failures are part of life, ऐसा मत करिए। आपकी जो जीवन है ना, ये बहुत ही, आपका जीवन बहुत ही अमूल्य है। आपके पेरेंट्स आपके लिए बहुत केयर करते हैं। आपसे उन बंदों को देखिए जिनको लाइफ में कुछ है ही नहीं, फैसिलिटीज़ ही नहीं है, आपसे भी बहुत कम फैसिलिटीज़ मिली हुई हैं, but still everyone is struggling to make his or her path, her mark in this society. So life is like that only, and uh, everyone has uh, his or her struggle. So we uh, we need to be, you know, um, we need to be very vigilant and we need to be very uh, mentally strong so that we can fight against all these odds, right? And uh, people here are such that they will criticize you whatever you do, right? So you have to be mentally strong. So don't uh, you know, इतना प्रेशर मत लो, इतना इसमें ना डूब जाओ कि आप अपनी लाइफ एंड कर रहे हो, because human life is very precious. Talk to your parents about it, talk to your friends अगर आपको डिप्रेशन हो रहा है, सीक प्रोफेशनल हेल्प, किसी से बात कर लो। आजकल तो ग्रुप्स बहुत ज़्यादा है, यूट्यूब पे भी आप अपना you know you need to vent out things before it's so late, ठीक है। तो I just want to say that sky is the limit, keep working hard for your dreams, but इतना मत, फेलियर में इतना ज़्यादा ना खो जाओ कि आपको लगे कि हाँ भाई अपनी लाइफ ही हम एंड कर देते हैं। सो, बाकी keep working hard, chase your dreams and good luck, follow everything with passion. But एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना uh, कि इस दुनिया से जब हम अपनी लाइफ एंड करके जाते हैं ना, किसी को फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ आपके माँ बाप हैं जिनको फ़र्क पड़ता है, बाकी किसी को फ़र्क नहीं पड़ता। आप अपने अगर ऐसे थॉट्स आ भी रहे हैं, please once talk to your parents कि हाँ भाई मेरे दिमाग में ये ये चल रहा है, वो ज़रूर आपकी बात समझेंगे, बस आपका तरीका सही होना चाहिए, ठीक है। बाकी भगवान सबका भला करे। हर हर महादेव, जय श्री राम। गुड लक बच्चों।